तो गाइज Redmi mobile phone के मैसेज में बहुत सारा यूजफुल फीचर्स देखने को मिलता है, like message delivery report show करना, hide message notification, message schedule करना, पिन करना, इंडिविजुअल मैसेज में नोटिफिकेशन साउंड चेंज करना, ऐसा बहुत सारा इंपॉर्टेंट यूजफुल फीचर्स है जिसको काम में लेते हुए आप अपना मैसेजिंग एक्सपीरियंस को और भी इजी एंड एडवांस बना पाएंगे। ठीक है, एंड ये सारा सेटिंग सब Redmi mobile phone के गूगल मैसेज में सेम है। ओके, सो मेरा नाम नजमुल, आप सबको हमारा चैनल crush of curiosity में स्वागत है। तो फ्रेंड यही है मेरे हाथ में Redmi Note 11T mobile phone and इसमें आज मैं आप लोगों को टॉप 10 मैसेज एप्लीकेशन का जो फीचर्स है वो दिखाऊंगा। एंड अभी Redmi के सब मोबाइल फ़ोन में गूगल मैसेजिंग एप्लीकेशन देखने को मिलता है। सो, इसमें जो जो सेटिंग जो जो फीचर्स मैं आप सबको दिखाऊंगा, अभी का सब Redmi mobile phone में ये सेटिंग ये फीचर्स सेम रहेगा। ठीक है, तो फिर इसमें जो पहला न्यू फीचर से आप अपना मैसेज ऐप्स को अपना व्हाट्सएप वेब जैसे किसी दूसरा डिवाइस में लाइक किसी भी कंप्यूटर टैबलेट में यूज़ कर पाएंगे। इसके लिए यहाँ पे थ्री डॉट है, इसके ऊपर टैप करके जो पहला ऑप्शन है डिवाइस पेयरिंग का, इसके ऊपर टैप कर दीजिए। यहाँ पे एक साइट का लिंक दिया हुआ है, इसको आप अपना डिवाइस दूसरा डिवाइस लाइक कंप्यूटर या टैबलेट में इसको ओपन कीजिए एंड वहाँ पे क्यूआर कोड दिखाएगा एंड आप अपना यहाँ पे जो क्यूआर कोड स्कैनर है इसके ऊपर टैप करके वो क्यूआर कोड स्कैन कर लेंगे तो आपका फ़ोन का जो मैसेजिंग सिस्टम है आप उस डिवाइस से इसको ऑपरेट कर पाएंगे। ठीक है, तो एक अच्छा न्यू फीचर्स है जो ऑफिस में काम करते हैं उन लोगों के लिए ये फीचर्स बहुत ही हेल्पफुल है। ठीक है, इसके बाद जो फीचर्स है वो है आपको दिन भर तरह तरह का कितना सारा मैसेज आता रहता है, लेकिन आप चाहते हैं कि उस मैसेज के अंदर किसी एक पर्टिकुलर मैसेज को या दो मैसेज को पिन करके ऊपर में रखना चाहते हैं, हमेशा वो टॉप में दिखाई देगा। ऐसा करने के लिए आप किसी भी मैसेज के ऊपर लॉन्ग प्रेस कीजिए एंड ऊपर में जो पिन का ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कर दीजिए। उसके बाद वो मैसेज आपका पिन हो जाएगा, आपको हमेशा ऊपर में दिखाई देगा। बाद में आप उस मैसेज को अनपिन करना चाहते हैं तो उसके ऊपर फिर से लॉन्ग प्रेस कीजिए एंड अनपिन कर देंगे, वो फिर से जिस नॉर्मल लेवल में आ जाएगा। तो ऐसे करके आप किसी भी मैसेज को पिन अनपिन कर पाएंगे। ठीक है, एंड आप चाहते हैं कि किसी भी इंडिविजुअल पर्सन का जो नोटिफिकेशन साउंड है उसको सुन के ही आप उसको पहचान ले कि कौन आपको मैसेज किया, तो इसलिए आप किसी भी इंडिविजुअल पर्सन का जो नोटिफिकेशन साउंड है उसको चेंज कर पाएंगे। इसके लिए आप किसी भी मैसेज के ऊपर क्लिक कीजिए एंड ऊपर में जो तीन डॉट है इसके ऊपर टैप करके यहाँ पे जो डिटेल्स का ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद पहला ऑप्शन है नोटिफिकेशन, इसके ऊपर टैप कर देंगे तो यहाँ पे जो साउंड का ऑप्शन है इसके ऊपर टैप करके आप किसी भी इंडिविजुअल पर्सन का नोटिफिकेशन साउंड चेंज कर पाएंगे। यहाँ पे जाकर जो चूज लोकल रिंगटोन है इसके ऊपर टैप करके आप किसी भी म्यूजिक या फाइल से कोई भी रिकॉर्डिंग वगैरह जो भी आप चाहते हैं वो सेट कर पाएंगे। नहीं तो आप अपना सिस्टम का जो नोटिफिकेशन साउंड है उसको आप यहाँ से चूज़ करना चाहते हो तो किसी भी नोटिफिकेशन साउंड को आप यहाँ से चूज़ कर पाएंगे। एंड आपके नीचे यहाँ पे बहुत सारा रिंगटोन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, साउंड इफेक्ट रिंगटोन। यहाँ से भी आप डाउनलोड करके किसी भी साउंड या रिंगटोन को as a notification sound use कर पाएंगे। ओके एंड फ्रेंड, आप चाहते हैं कि जब भी कोई आपको मैसेज करे एंड उस टाइम आपका फ़ोन लॉक रहे तो उस टाइम आपका फ़ोन में कोई भी मैसेज यहाँ पे शो ना करे, सब हाइड रहे, तो ये करने के लिए आपको सिंपल से यहाँ पे जो थ्री डॉट है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड टैप करने के बाद जो सेटिंग का ऑप्शन है यहाँ पे आ जाइए। आपके पास डुअल सिम रहेगा तो यहाँ पे जनरल करके एक ऑप्शन दिखाएगा, उसके ऊपर टैप करेंगे तो ये सेटिंग में आएगा। सिंगल सिम रहेगा तो डायरेक्ट इस सेटिंग में आ जाएगा। ओके, उसके बाद यहाँ पे जो नोटिफिकेशन का ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड यहाँ पे नीचे अलाउ लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन करके जो ऑप्शन है इसको अनचेक कर दीजिए। अब आपके पास जो भी मैसेज आएगा लॉक स्क्रीन पे वो शो नहीं करेगा, ठीक है। एंड आपके पास जब भी कोई ओटीपी मैसेज आता है तो वो वन टाइम काम के लिए यूज़ होता है, लेकिन आपके मोबाइल फ़ोन में वो मैसेज पड़ा रहता है। लेकिन आप चाहते हैं कि वो मैसेज 24 आवर्स के बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाए, आपको मैनुअली डिलीट करने का ज़रूरत नहीं है। तो करने के लिए आपको सिंपल से यहाँ पे जो थ्री डॉट है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड यहाँ पे सेटिंग पे चला जाइए। सेटिंग पे जाने के बाद नीचे यहाँ पे जो मैसेज ऑर्गेनाइजेशन का ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद इसको ऑन कर दीजिए पहले। इससे ऑन करने से क्या होगा कि यहाँ पे जो मैसेज में आपको ऊपर में कैटेगरीज वाइज आपको दिखाना स्टार्ट हो जाएगा। पहले कैटेगरी नहीं दिखा रहा था, लेकिन अब ये कैटेगरी दिखा रहा है क्योंकि वहाँ पे मैंने वो जो ऑप्शन है उसको ऑन कर दिया, ठीक है। तो अब वहाँ पे फिर से मैं चला जाता हूँ एंड वहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे जो auto delete OTP after 24 hours लिखा है इसको ऑन कर दीजिए। इसको ऑन करने के बाद आपका वो ओटीपी मैसेज ऑटोमेटिकली 24 आवर्स के बाद डिलीट होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड ये आपका करंट जो भी ओटीपी मैसेज आएगा एंड आपका फ्यूचर में जो भी ओटीपी मैसेज था आपका मोबाइल फ़ोन में वो सब ऑटोमेटिक डिलीट होना स्टार्ट हो जाएगा एंड ये परमानेंट डिलीट हो जाएगा, ठीक है। एंड फिर आप जब भी किसी को मैसेज करें एंड आप चाहते हैं कि मैसेज करने के बाद यहाँ पे आपको डिलीवर्ड ऑप्शन दिखाए, यहाँ पे जैसे मैसेज लिखा है ये डिलीवर्ड दिखा है, तो ऐसा देखने के लिए आपको सिंपल से यहाँ पे जो थ्री डॉट है इसके ऊपर टैप कीजिए एंड सेटिंग में जाइए। सेटिंग पे जाने के बाद नीचे यहाँ पे जो एडवांस ऑप्शन है इसके ऊपर टैप कीजिए। आपके पास डुअल सिम रहेगा तो ये एडवांस ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिखाएगा, तब यहाँ पे आपको जनरल के बाद दो डुअल सिम का ऑप्शन दिखाएगा। आप जिस मतलब जिस सिम में चाहते उस सिम के ऊपर टैप करेंगे तो इस ऑप्शन में आपका आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद जो get SMS deliver report का ऑप्शन है इसको ऑन कर दीजिए। आप बैक में आकर आप जब भी किसी को मैसेज करेंगे तो मैसेज डिलीवर्ड होने के बाद आपको यहाँ पे डिलीवर्ड करके वो दिखाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे डिलीवर्ड दिखा रहा है तो ऐसा आपको दिखाएगा, ओके। एंड फ्रेंड दूसरा मोबाइल फ़ोन जैसे अभी Redmi mobile phone में भी मैसेज शेड्यूल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिससे आप कोई भी मैसेज को शेड्यूल में करके रख देंगे तो टाइम होने के बाद वो मैसेज ऑटोमेटिक सेंड हो जाएगा। तो एक करने के लिए आपको पहले मैसेज टाइप करना है, जैसे मैं यहाँ पे मैसेज टाइप कर देता हूँ। एंड टाइप करने के बाद यहाँ पे प्लस ऑप्शन पे टैप करके मैसेज शेड्यूल में टैप कर दीजिए। एंड यहाँ पे सिलेक्ट डेट एंड टाइम, आप custom date and time select कर पाएंगे। इसके लिए यहाँ पे टैप करके आप किसी भी टाइम में सेट करके यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, आप टाइम भी सेट कर पाएंगे। जैसे मैं यहाँ पे टाइम सेट कर देता हूँ बारह बज के एक मिनट एंड ए एम कर देता हूँ। आप इसको नेक्स्ट करके सेव कर देंगे तो ये मैसेज आपका शेड्यूल में चला जाएगा। ये मैसेज आपका शेड्यूल मैसेज हो गया। बारह बज के एक मिनट होने के बाद ऑटोमेटिक ये मैसेज सेंड हो जाएगा। तो ऐसे करके आप मैसेज शेड्यूल करके किसी भी डेट में, किसी भी टाइम में किसी को भी वो मैसेज आप सेंड कर पाएंगे। एक अच्छा यूजफुल फीचर से इसका उपयोग आप सब जरूर कीजिए, ठीक है। एंड इसके साथ साथ आप प्लस आइकॉन पे टैप करके किसी को भी आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर सेंड कर पाएंगे। एंड इसके साथ साथ अपना मोबाइल फ़ोन से जी आई एफ, स्टिकर, फाइल, किसी भी फाइल को आप ऑडियो, वीडियो, पिक्चर, जो भी फाइल है आपके पास उसको डॉक्यूमेंट्स सबको सेंड कर पाएंगे मैसेज के थ्रू। एंड उसके साथ साथ आप अपना इंस्टेंट लोकेशन भी सेंड कर पाएंगे। आप अपना अनवांटेड स्पैम मैसेज को ब्लॉक कर पाएंगे, मैसेज को आर्काइव कर पाएंगे। ये सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स आपको Redmi mobile phone के मैसेज एप्लीकेशन में देखने को मिल जाता है। एंड आप इसका उपयोग जरूर कीजिए, ठीक है। तो ये सारा सेटिंग अपना फ़ोन में यूज़ करके अपना मैसेजिंग एक्सपीरियंस को और भी अच्छा बना पाएंगे, ओके। तो इस वीडियो में इतना ही, सी you next video, तब तक के लिए बाय बाय।